हेलो प्यारे बच्चों, ये है आपकी गणित की कार्यपत्रक संख्या नौ, जो सातवीं कक्षा के छात्रों को 22 अक्टूबर 2020 को करनी थी, लेकिन अब आप इसको 26 अक्टूबर 2020 तक भी कर सकते हैं। आप जो ये आपको बेटा दशहरे की छुट्टियाँ मिली हैं 22, 23, 24 और 25 तारीख की, तो इसलिए यही वर्कशीट आपकी 26 तारीख को भी यही वर्कशीट रहेगी। तो आप 22 तारीख या 26 तारीख को कंफ्यूज ना हो, क्योंकि छुट्टियाँ हो गई, इसीलिए इसको ही 26 तारीख को भी यही वाली वर्कशीट आपको दी जाएगी। तो देखिए आज की जो वर्कशीट है हमारी वो है त्रिभुज और इसके गुण। उस त्रिभुज का नाम बताइए जिसकी तीनों भुजाएँ बराबर होती हैं। आपको आता है, सोचिए सोचिए। तो तीनों भुजाएँ जिस त्रिभुज की बराबर होती हैं वह होता है बिल्कुल सही, तीनों भुजाएँ बराबर मतलब सम बाहु, समान भुजाएँ, बाहु क्या भुजा, समबाहु त्रिभुज। अब देखिए जिसकी तीनों भुजाएँ समान है उसे तो समबाहु कह दिया। क्या आप किसी ऐसे त्रिभुज के बारे में जानते हैं जिसकी दो भुजाएँ बराबर होती हैं? यदि हाँ तो त्रिभुज का नाम बताइए। देखिए जब दो भुजाएँ बराबर हैं तो क्या हो गया, समान यानी कि सम द्विबाहु त्रिभुज, सम द्विबाहु त्रिभुज यानी कि दो भुजाएँ उसकी बराबर हैं। और अगर आपसे पूछा जाए, इसमें तो नहीं पूछा, लेकिन जिसकी कोई भी भुजा बराबर नहीं होती उसको बोलते हैं विषमबाहु, यानी कि तीनों भुजाएँ अलग अलग हैं। जी हाँ, समबाहु, सम द्विबाहु दो भुजाएँ आपस, सम द्विबाहु त्रिभुज की दो भुजाएँ बराबर होती हैं आपस में। अब समद्विबाहु त्रिभुज के कोणों के सम क्या संबंध होते हैं, आज हम ये क्रियाकलाप द्वारा जानेंगे। तो देखिए एक कागज द्वारा त्रिभुज एक्स वाई जेड को इस प्रकार काटें जिसमें एक्स और वाई, एक्स वाई और एक्स जेड, तो बेटा एक्स वाई और एक्स जेड, ये जो एक्स वाई और एक्स जेड है बराबर दिखाने के लिए दोनों पे ये सिंगल लाइन डाली है ना, कि ये दोनों जो भुजाएँ हैं ये बराबर हों, एक्स वाई बराबर है एक्स जेड के, अर्थात आपको दो बराबर भुजाओं वाला एक त्रिभुज काटना है। अब इस त्रिभुज को इस प्रकार मोड़िए कि शीर्ष वाई और जेड पर आ जाए। इसको अगर मोड़ेंगे तो इस तरह से मोड़ा आपने, जब आपने इस तरह से मोड़ा तो वाई और जेड कोने को जब मिला दिया तो दोनों एक दूसरे को पूरा ढक लेते हैं। अतः दोनों कोणों का आधार कोण, दोनों कोण क्या हो गए, जब दोनों एक दूसरे को ढक लेते हैं, इन दोनों कोणों का आधार कोण कहते हैं। इन दोनों कोणों को आधार कोण कहने के साथ साथ ये दोनों कोण कैसे हैं, बराबर हैं। भुजा एक्स वाई एक्स जेड को त्रिभुज एक्स वाई जेड की समबाहु समभुजाएँ कहते हैं।
अब देखिए, यहाँ पर अब हमें क्या पता चला कि किसी त्रिभुज के बराबर भुजाओं के सामने वाले, ये बराबर भुजाएँ थी, इनके सामने वाले कोण, तो इनके सामने वाले कोण कौन से हो गए बेटा? इसके सामने ये वाला और इसके सामने ये वाला। तो ये दोनों कोण, क्योंकि दोनों भुजाएँ बराबर है, दोनों कोण, इन कोणों को सम्मुख कोण भी कहते हैं। तो ये दोनों भुज कोण क्या होंगे? किसी त्रिभुज के बराबर भुजाओं के सामने वाले सम्मुख कोण आपस में बराबर होते हैं। अब देखिए, कागज के एक टुकड़े में से ए बी सी को काटें। अब आपने एक त्रिभुज काटा ए बी सी कागज के एक टुकड़े से, इसके कोणों को एक दो तीन नाम दे दीजिए, फिर कोणों को भी अलग अलग काट दीजिए। देखिए इस तरह से पहले आपने त्रिभुज बनाया, फिर आपने कहीं से ये कटिंग करके ये कोण अलग किए। जब आप तीनों कोणों को इस तरह से जोड़ेंगे किनारों को, तो क्या होगा? अब आपको त्रिभुज के तीनों टुकड़ों को विभाजित हो जा, जो हो गए हैं, इन तीनों टुकड़ों को एक साथ दिखाए गए चित्र के अनुसार सीधी रेखा में जमा देना है। आप देखेंगे कि तीनों कोण मिलाकर एक सरल कोण बनाते हैं, और सरल कोण क्या होता है बेटा? 180 डिग्री। ये तीनों कोण मिलाकर क्या बन जाएगा? इस तरह से एक सरल कोण बनाएँगे, और जो वो क्या होता है? 180 डिग्री। इससे हमें पता चलता है कि त्रिभुज के अंतः कोण, त्रिभुज के अंदर जो कोण है उनका योग क्या होता है? 180 डिग्री। अब आपको क्या करके देखना है, देखिए नीचे दी गई जो माप है दो तीन पाँच, तीन छः सात और छः तीन दो, इस माप की आपको पट्टियाँ काट कर उनका प्रयोग करके आपको त्रिभुज बनाने की कोशिश करनी है। अब आप त्रिभुज जब बनाएँगे तो देखिए त्रिभुज जैसे अब आपने ये पाँच तीन दो, या फिर इधर देखिए ये है हमारा, हमने तीन और छः, पहले हमने मान लीजिए सात बना दिया। जब आपने सात बनाया तो सात बनाने के बाद आप उसके बाद देखिए सात के बाद आपने यहाँ से तीन बना दिया, तीन के बाद यहाँ से आप छः बना देंगे तो ये त्रिभुज बन जाएगा। लेकिन जहाँ पर भी आप जहाँ पर भी देखेंगे कि ये जो त्रिभुज है इसकी माप, इसकी जो भुजाओं का माप, दो भुजाओं का माप तीसरी भुजा जो है उससे अधिक होता है, तभी त्रिभुज बनेगा, नहीं तो त्रिभुज नहीं बन पाएगा, वो जुड़ेगा नहीं, वो तीनों कोने जुड़ नहीं पाएँगे। तो आपको ये बनाकर देखना है और इससे हमें ये पता चलता है कि उन्हीं त्रिभुज की रचना कर सकेंगे जिनमें दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा की माप से अधिक था। जैसे अगर मैंने यहाँ पे इन दोनों का योग किया तो ये आया पाँच और ये है छः, तो ये इससे अधिक नहीं है तो ये नहीं बनेगा। यहाँ पर हमने इन दोनों को योग किया तो आया नौ, नौ बड़ा है सात से तो ये बन जाएगा। आपने यहाँ पर पाँच और पाँच दोनों बराबर हैं तो ये भी नहीं बनेगा। ये हमें जब आप करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो दो भुजाओं का योग होता है वो तीसरी भुजा से अधिक होता है। अब देखिए आज हमें करना क्या है। आज हमें जो प्रश्न करने हैं वो इस प्रकार हैं। निम्न त्रिभुजों में आपको x का माप निकालना है, ये x का मान निकालना है। तो देखिए हमें पहले प्रश्न का जो पहला भाग दिया गया है बेटा, उसमें देखिए आपके पहले भाग में सबसे पहले अपनी कॉपी में एक फिगर ज़रूर बनाएंगे। जैसे मैंने भी आपको फिगर बना के दिखाई है और ये देखिए ऊपर मैंने लिख भी दिया है, आपको याद रहे ताकि कि ये 22 तारीख की जो वर्कशीट है वो 22 से अब कौन सी तारीख हो गई है, 26, तो आप 26 तक कर सकते हैं इसे आराम से। अब देखिए आप उसको चित्र को ज़रूर बनाइए और चित्र बनाने पर उसको नामांकित भी करिए। ये त्रिभुज है ए बी सी, जिसमें एंगल ए जो है, जो कोण ए है वो एक्स है, कोण बी 50 है और कोण सी 60 है। जैसा कि हमें पता है कोण ए जमा कोण बी जमा कोण सी क्या होता है, 180 डिग्री। हमने उसका कारण या ब्रैकेट में ज़रूर लिखना है। हम जो भी त्रिभुज का गुण, कोई भी उसकी प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं तो हमें वो ब्रैकेट में साइड में ज़रूर लिखना है कि हमने ऐसा क्यों लिखा है। तो यहाँ पे देखिए त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अब यहाँ पर ए की जगह क्या है एक्स, बी की जगह क्या 50 और सी की जगह 60, और ये कितना होना चाहिए कुल, ये बराबर है 180। एक्स जमा 110 बराबर है 180। जब आप एक्स यहीं पे रहेगा और 180 में से घटेगा 110 तो आ गया 70, यानी कि उत्तर हमारा हो गया एंगल ए यानी कि कोण ए बराबर एक्स बराबर है 70 डिग्री। अब देखिए इसका अगला भाग, इसके अगले भाग में बेटा एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जब भी हमें डायग्राम, जब भी हमें चित्र दिया होता है, अगर इस तरह से ये देखिए ऐसे बना हुआ है, आपको देख के भी पता चल रहा है, और साथ ही साथ आप देखेंगे ऐसे बॉक्स, ये वर्ग बना होता है, तो ये वर्ग बताता है कि ये कितने डिग्री का कोण है, ये 90 डिग्री का कोण है, ये सम कोण है। तो यहाँ देखिए अब हमारा जो ये ट्रायंगल है, ये जो हमारा त्रिभुज है, इसके कोण पी क्यू आर जो का योग कितना होगा 180 डिग्री, और हम यहाँ ज़रूर लिखेंगे कि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग 180 डिग्री होता है। 90 50, जो कोण पी है वो 90 है, कोण क्यू 30 है, कोण आर एक्स है, हमने वो मान लिख दी है, और 180, 90 और 30 120 हो जाएगा, 120 जमा एक्स बराबर 180। एक्स का मान निकालेंगे तो x is equal to X बराबर है 180 घटा 120 यानी कि 60 तो उत्तर आ जाएगा कोण आर बराबर है x बराबर है 60 डिग्री। अब इसी तरह से देखिए बेटा, वहाँ पर क्या है, वहाँ आपके जो चित्र दिया गया है वहाँ उसका नाम नहीं लिखा गया है। तो आप चाहें तो ए बी सी लिख सकते हैं, आप चाहें तो पी क्यू आर लिख सकते हैं। मैंने यहाँ पे ए बी सी दिया है। एंगल जो कोण ए जमा कोण बी जमा कोण सी बराबर 180 डिग्री, यहाँ ज़रूर लिखेंगे कि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग 180 डिग्री होता है। इनका मान लिख दीजिए, ए की जगह 50, बी की जगह एक्स और सी की जगह एक्स। अब ये एक्स क्यों है दोनों, क्योंकि देखिए ये दोनों भुजाओं को दिखाया गया ये लाइन डाल के कि दोनों भुजाएं बराबर हैं और दो जो बराबर भुजाएं होती है त्रिभुज की उसके सम्मुख यानी कि उसके सामने वाले कोण हमेशा बराबर होते हैं। तो हम यहाँ ये ज़रूर लिखेंगे त्रिभुज के बराबर भुजाओं के सामने वाले कोण, जिसको आप सामने वाले ना लिख के सम्मुख कोण भी लिख सकते हैं, आपस में बराबर होते हैं। अब 50 डिग्री जमा दो एक्स जमा बराबर है 180 डिग्री, दो एक्स यहाँ रह गया, 180 घटा 50, जब आपका यहाँ जमा में होता है तो दूसरी पक्ष में जाकर वो घटा होता है, तो दो एक्स बराबर एक सौ तीस, एक्स बराबर है एक सौ तीस बटा दो बराबर पैंसठ डिग्री। तो यहाँ बेटा कोण बी बराबर कोण सी बराबर x is equal to sixty five degree यानी कि पैंसठ डिग्री। ये था आपका प्रश्न नंबर एक। अब है प्रश्न नंबर दो। तो प्रश्न नंबर दो में बेटा आपको क्या करना है, प्रश्न नंबर दो में ये दिए गए मान है जो कोण दिए गए हैं और कोणों को देखकर आपको बताना है क्या ये त्रिभुज के अंतः कोण है, क्या ये तीनों त्रिभुज के अंतः कोण हैं। तो हम सबसे पहले प्रश्न में ऊपर क्या लिख देंगे जब हम हल करेंगे कि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग क्या होता है, 180 डिग्री होता है। और उस पर निर्धारित अगर हम ये करते हैं, हमने जमा किया 40 जमा 70 जमा 80, ये आ गया 190, जो कि क्या है, असंभव, हो ही नहीं सकता। फिर उसके बाद देखिए बेटा, इसके बाद दूसरा मान है 20 जमा पिचानवे जमा पैंसठ, तो तीनों को जमा किया 20 जमा पिचानवे जमा पैंसठ बराबर 180। और ये बिल्कुल सही है कि ये त्रिभुज के तीनों अंतः कोण हैं क्योंकि इनका मान, इनका योग 180 डिग्री आ रहा है। अब देखिए 45 जमा 55 जमा 80 जब आप करेंगे तो आएगा 180, तो ये भी संभव है क्योंकि तीनों कोणों का योग 180 डिग्री है। अब देखिए 35 जमा 45 जमा 50 जब आप इन तीनों को जमा करेंगे तो आया 130, जो कि 180 से कम है, तो ये असंभव है, ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग 180 डिग्री होता है।
तो बेटा आशा करती हूँ कि आपको ये अच्छे से समझ आ गई है। आप बच्चे ये वाली वर्कशीट जब करेंगे तो उसके साथ साथ अपनी पाठ्य पुस्तक में, अपनी एनसीईआरटी की जो आपकी गणित की किताब है उसमें भी जो प्रश्न दिए गए हैं उनको भी एक बार करिए और अपने साथ साथ बेटा प्रैक्टिस भी करिए इनकी। ये वाले प्रश्न करने के साथ साथ इससे संबंधित, इस पर आधारित और जो प्रश्न है किताब में वो भी हल करके देखिए। और आज का देखिए हमारा सी ए बी मैसेज जो है, यानी कि कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर, हमारा कोविड के संदर्भ में जो व्यवहार हमें हमेशा अपनाना है, नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोएं और इससे साथ साथ मास्क पहने, छः फुट छः फीट या दो गज की शारीरिक दूरी बनाए रखें, बहुत ज़्यादा किसी के नज़दीक ना जाएं, हो सके तो घर से बाहर ना जाएं, stay at home, stay safe. और बेटा यही आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्थ रहें, खुश रहें और इसी तरह से अपनी लर्निंग Enjoy करते रहें। स्टे कनेक्टेड। अगर आप जुड़े रहेंगे तो देखिए तभी आपके पास वर्कशीट्स टाइम से आ सकेंगी। कई बार पहुंचाना या कंडीशंस डिफरेंट होती हैं। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, बेल आइकन को प्रेस कर देंगे तो आप अपने आप ही वीडियो अपलोड होते ही आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगी और आप अपना काम समय पर कर सकेंगे। तो इसी तरह से keep learning, keep enjoying. Thank you.